आप देख रहे हैं KSN24, पल पल की खबर।
पामगढ़ थाना क्षेत्र में महुआ शराब की तस्करी करने वाले तस्कर को पकड़ने में पामगढ़ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पामगढ़ पुलिस को क्षेत्र में अवैध महुआ शराब बिक्री की लगातार शिकायत मिल रही थी। लगातार मिल रही शिकायत पर तस्करों को पकड़ने के लिए पुलिस ने प्रशिक्षु एसडीओपी रजत नाग सहित मुखबिर लगाए थे। पामगढ़ पुलिस को अपने मुखबिर से सूचना मिला था कि ग्राम डोंगा कहरोत का रहने वाला कमल किशोर साहू शराब तस्करी के धंधे में शामिल है और अपने घर में महुआ शराब रखा है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने टीम बनाकर कमल किशोर साहू के घर की तलाशी लिया तो पुलिस को उसके पास से 50 लीटर अवैध महुआ शराब मिला। पुलिस ने इस संबंध में उससे दस्तावेजों की मांग किया। उसके द्वारा किसी तरह की कोई दस्तावेज उपलब्ध नहीं कराया जा सका, जिस पर पुलिस ने अवैध महुआ शराब को बरामद कर कमल किशोर साहू के खिलाफ आबकारी एक्ट की धारा चौंतीस बटा दो का अपराध दर्ज कर आरोपी कमल किशोर साहू को गिरफ्तार कर न्यायालय में प्रस्तुत किया जा रहा है।
पामगढ़ थाना क्षेत्र में जरिए मुखबिर के हमें सूचना मिली कि एक व्यक्ति के पास अवैध रूप से महुआ शराब रखा गया है। सूचना पर से रेड कार्रवाई के लिए डोंगा करौद निकला गया तथा आरोपी के कब्जे से कुल 50 लीटर महुआ शराब जब्त किया गया। इसके पश्चात वैधानिक कार्रवाई की गई। कार्रवाई करने के पश्चात उसे माननीय न्यायालय जुडिशियल रिमांड के लिए पेश किया गया। आरोपी का नाम कमल किशोर साहू है, जो डोंगा करौद का रहने वाला है।
Bureau report, KSN24 news.